सर aashiqui 3 का ऑफिशियल announcement हो चुका है, कितने एक्साइटेड?
काफ़ी ज़्यादा है। मैं समझता हूँ ये बहुत ही बेहतरीन डिसीज़न लिया है भट्ट कैंप की तरफ से। मैं समझता हूँ कि Kartik Aaryan को इस फिल्म में लिया गया है और बहुत ही बढ़िया। मैं समझता हूँ कि भूल भुलैया 2 ने वाकई में एक बहुत ही बड़ी करियर चेंजिंग फिल्म साबित हुई है Kartik Aaryan के लिए, और जिसके बाद उनको जिस तरह से रिस्पांस मतलब ऑडियंस की तरफ से तो बहुत ज़बरदस्त मिल रहा है, इसमें कोई दो राय है ही नहीं। 200 करोड़ के करीब की कमाई कर ली थी भूल भुलैया ने ऐसे वक्त में 2022 में, ठीक है। लेकिन मैं समझता हूँ जिस प्रकार का रिस्पॉन्स इंडस्ट्री की तरफ से भी अब उनको मिल रहा है ना, ये काबिल तारीफ है और इसकी वजह से मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ। aashiqui 3 फाइनली ऑफिशियली रूप से आ चुकी है Kartik Aaryan के खाते में और वो इस फिल्म में लीड करेंगे और साथ में अनुराग बसु का डायरेक्शन देखने को मिलेगा। अनुराग बसु हालांकि पहले भी रोमांटिक फिल्म्स बना चुके हैं, ऐसा नहीं है, बर्फी बहुत खूबसूरत एक कहानी थी देखिए। उसके अलावा हमने उनको गैंगस्टर में भी गैंगस्टर भी बनाते हुए देखा था इमरान हाशमी कंगना रनौत के साथ, और फिर वो मल्टी स्टारर फिल्म जो थी लाइफ इन अ मेट्रो, वो भी लव स्टोरी और कहीं ना कहीं ऐसी थी, तो वो उनको इस तरह की कहानियाँ बनाने का काफ़ी एक्सपीरियंस है। वो बहुत अच्छी तरह से ढंग से डायरेक्शन करेंगे। बस मैं उम्मीद करता हूँ कहानी को लिखे कोई और, क्योंकि वो जिस तरह का लिखते हैं वो काफ़ी आउट ऑफ the box लिखते हैं, हर ऑडियंस उस चीज़ से कनेक्ट नहीं हो सकती। और आशिकी ऐसी फिल्म है जिसको छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी हर ऑडियंस से कनेक्ट करना जरूरी है। मैं समझता हूँ स्क्रिप्ट राइटिंग कोई और करे, डायरेक्शन वो करेंगे तो काफ़ी बढ़िया रहेगा। फिल्म में एक्टर्स को लेकर अभी तक कुछ क्लियर नहीं है कौन देखने को मिल सकता है, लेकिन पहले जिस प्रकार से सुनने में आता है कि सिद्धार्थ मल्होत्रा आलिया भट्ट देखने को मिल सकते हैं aashiqui 3 में, वो तो कंफर्म नहीं हो पाया, Kartik Aaryan फिल्म को कर रहा है। मैं समझता हूँ आलिया भट्ट के साथ ही जोड़ी अगर बना दी जाए Kartik Aaryan की तो काफ़ी बढ़िया रहेगा। भट्ट कैंप पे मुझे लगता हो सकता है आलिया भट्ट को उनकी रिश्तेदार है, उन्हीं की वो है बेटी और भांजी वगैरह, तो सब ले उनको ले लेंगे, मैं समझता हूँ ऐसा हो सकता है। लेकिन मैं समझता हूँ आलिया भट्ट और Kartik Aaryan की एक फ्रेश जोड़ी देखने को मिलेगी, मज़ा आएगा, क्योंकि एक्ट्रेस तो काफ़ी अच्छी हैं तो कैरेक्टर भी बहुत बढ़िया ढंग से करेंगी, तो वो दोनों की एक नई जोड़ी देखने को मिलेगी, मुझे लगता है मज़ा आएगा। गाने ज़बरदस्त होंगे। हालांकि मैं समझता हूँ देखिए 10 साल बाद ये फिल्म आएगी, 2013 में हमने देखी थी वो फिल्म, अगले साल से पहले तो आ ही नहीं सकती किसी भी हालत में aashiqui 3, तो 10 साल का लंबा वक्त हो जाएगा। आशिकी 2 जो है पहली वाली आशिकी के नाम से चलाने की कोशिश की गई थी, क्योंकि वो लोग भूल चुके थे, उस वक्त की जनरेशन ही अलग थी, जनरेशन अलग थी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो भी हम कह लें, गाने और उन सब की वजह से अरिजीत सिंह के तुम ही हो गाने की वजह से वो फिल्म ज़बरदस्त चली, उस वजह से अब मुझे लगता है वो एक कंटिन्यूटी बन जाएगी। प्रीतम का म्यूजिक, वही प्रीतम म्यूजिक आएंगे, अरिजीत सिंह के गाने, मज़ा आने वाला है। Kartik Aaryan बॉक्स ऑफिस पे बड़ी से बड़ी ब्लॉकबस्टर देने वाले और मैं काफ़ी खुश हूँ कि एक न्यू कमर जो बाहर से आया हुआ है, आउटसाइडर है, उसको इतना बड़ा बढ़िया रिस्पॉन्स मिल रहा है। तो aashiqui 3 ज़बरदस्त साबित होगी बॉक्स ऑफिस पे।